नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल मोहाली बिल्डर्स में आज हम आपके लिए 110 गज का विला लाए हैं बहुत ही शांदा लोकेशन है दोस्तों यह आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे बने हुए हैं फ्रंट डिजाइन आप देख सकते हैं थोड़ा सेक्टर के बारे में बात करें तो सेक्टर 125 मोहाली में पढ़ता है ग्रेटर मोहाली में दोस्तों आप वीडियो देखते हैं आपका बहुत-बहुत धन्यवाद उसके लिए लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो मेरी आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि इस च आपकी गाड़ी अंदर पाक हो जाती है चोटा सा गार्डन साथ में बना हुआ है दोस्तों यह आप देख सकते हैं टफन ग्लास लगा हुआ है यहाँ अब हम अंदर चलते हैं यहाँ आपकी गाड़ी पाक हो जाती है दोस्तों यहाँ पे आपके टू वीलर पाक हो जाते है 8 feet के standard doors रगे हुए हैं दोस्तों यह आप stairs देख सकते हैं double molding की stairs है heavy steel की grill इसमें लगी हुई है जब तक आप subscribe नहीं करेंगे तब तक आप तक रोज मेरी updates नहीं पहुंचेंगी दोस्तों आपके support की ज़रूरत है इसलिए इस चानल को subscribe ज़रूर करें यह आप देख सकते हैं LED पैनल यह आप drawing room देख सकते हैं wallpaper लगा हुआ है fall ceiling completed है यहाँ पे आपका U-shape का sofa लग जाएगा दोस्तों प्राइम लोकेशन पर यह कोटी है sector 125 sunny enclave में 61 लाक इसकी asking है बाकी मौके पर negotiable भी है दोस्तों यह आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका dining table आ जाएगा LED पैनल आप देख सकते हैं बड़ी सी बड़ी LED लग जाती है open kitchen का concept है दोस्तों यह entrance आ गई यह आपकी kitchen आ गई आप देख सकते हैं L-shape में kitchen है grey and white का combination है दोस्तों चिमनी के लिए pipe छोड़ा हुआ है यहाँ आपका बड़े से बड़ा freezer आ जाएगा दोस्तों soundproof sanctus में लगे हुए हैं first bedroom के अगर हम बात करें तो यह first bedroom आगया आपका यह दिख सकते हैं fall ceiling completed है wallpaper इसमें लगा हुआ है brown color का touch है wallpaper का सब अचे feet का bed यहाँ पे लग जाता है wall to wall cupboards बनी हुई है साथ में trussing area भी बनाया हुआ है washroom की बात करें तो आप देख सकते हैं काफी spacious washroom है white color का concept है और wall to wall tiles इसमें लगी हुई है दोस्तों दीचे screen पे मेरे दोनों numbers दिये हुए हैं आप उन पे कभी भी मुझे call कर सकते हैं कोठी को visit करने के लिए भी आप मुझे जल्दी से जल्दी contact कर सकते हैं क्योंकि सिर्फ दो ही कोठिया बची हैं दोस्तों बाकी सब sold out है यह देखिए wall to wall cabinets call ceiling अब हम चलते हैं second bedroom की तरफ यह second bedroom आ गया 110 गच की कोठी है दोस्तों बहुत अच्छा utilize किया है space को यह आप देख सकते हैं जाली का दर्वाजा double जाली का लगा हुआ है यह पीछे courtyard आ गया यहाँ पे wash area आ गया आपका washroom के साथ आपकी attach window भी है यह exhaust fan लग जाता है दोस्तों पूरी sunlight रहती है second bedroom की बात करें तो आप देख सकते हैं fall ceiling completed है wall to wall cabinets यहाँ पे लगी हुई है light brown and white का combination है dressing table साथ में बना हुआ है wallpaper देख सकते हैं washroom की बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं gray color का concept है wall to wall tiling हुई हुई है fitting sanitary लगी हुई है सब दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं हमारी कोशिश रहती है कि आपके लिए नई नई वीडियो रोज लेके आए ताकि आपके सपनों का घर आप बना सकें दोस्तों लेकिन जब तक आप इसको subscribe नहीं करेंगे चैनल को तब तक हमारी मेहनत देख सकते हैं हमारी मेहनत दोस्तों आपके support की जरुरत है तो इस चैनल को subscribe करें जितना अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे like जरू अब हम उपर चलते हैं फर्स्ट लोर पर यह आप देख सकते हैं डबल मोल्डिंग की स्टेर्स हैं और काफी स्पेशियस हैं पर की बात करें तो आप देख सकते हैं आप भी टालिंग हुई है दोस्तों यह टफन ग्लास जो मैंने बताया था आपको नीचे से यह नीचे का लुक आप देख सकते हैं पाक लगा हुआ है बना हुआ ऐसामने यह आप देख सकते हैं उपर का डिजाइन बहुत अच्छा दिया हुआ है दोस्तों 8 feet के standard doors है यहाँ पे भी यह आपकी lobby आ गई यह आपका third bedroom आ गया यह आपका third bedroom आ गया यह आप देख सकते हैं fall ceiling completed है wallpaper लगा हुआ है यहाँ पे दोस्तों AC की piping डली हुई है काफी spacious room है यह आप देख सकते हैं इसमें भी attached washroom है साथ में दोस्तों gray color का concept wall to wall tiles लगी हुई है इसके साथ में भी L-shape की kitchen है दोस्तों open kitchen है modular नहीं है modular नहीं है दोस्तों 3BH के कोठी है 110 गचकी 61 लाक्स इसकी asking price है बाकी मौक्य पे नेगोशियाबल है दोस्तों यहां आपका freezer आ जाएगा यह बाहर का courtyard आ गया दोस्तों आप देख सकते हैं काफी spacious है यहां पे आप चाहें तो एक bedroom और बना सकते हैं यह उपर stairs जा रही है 3BH के house है बाकी की जानकारी के लिए आप मुझे call कर सकते हैं मेरा number है 8553-770-770 नीचे screen पे दोनों numbers दिये हूँ है दोस्तों अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद रहा है तो इसे like जरूर करें और इस चैनल को subscribe जरूर करें इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों कर दोस्तों